Welcome back to my YouTube channel paper hacker. तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हम यहाँ पर bsc पार्ट वन, जिसमें फर्स्ट सेमेस्टर के लिए केमिस्ट्री के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो सभी एक एक करके हम यहाँ पर आपको कवर करा रहे हैं, ठीक है। तो आज हमारे पास एक नया बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, जो मोस्टली आपके एग्जाम में पूछा जाता है। कह रहा है आवर्त सारणी नियम के आधार पर परमाणु त्रिज्या तथा आयनिक त्रिज्या के गुणों को समझाइए। आवर्त सारणी नियम के आधार पर, ठीक है, जब हम आवर्त सारणी में लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो परमाणु त्रिज्या पर क्या असर पड़ेगा और टॉप टू बॉटम आएंगे तो परमाणु त्रिज्या पर क्या असर पड़ेगा। तो चलिए हम अपने मुद्दे की बात करते हैं, ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करते हुए हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। तो क्वेश्चन कह रहा है परमाणु त्रिज्या, परमाणु त्रिज्या या परमाणु साइज, यानी कि उसकी त्रिज्या या उसका आकार, उसकी त्रिज्या उसके आकार पर ही डिपेंड करती है, ठीक है। तो ये, ये दूरी हमारी क्या कहलाती है, त्रिज्या। तो यहाँ से परमाणु का जो नाभिक होता है, परमाणु के नाभिक से उसके बाहर तक की जो दूरी होती है, इसको हम क्या कहते हैं, त्रिज्या, ठीक है। तो यही ऊपर से नीचे जाने पर आवर्त सारणी में या लेफ्ट टू राइट जाने पर किस तरह से वेरी करती है, इसी को हमें बताना है। तो कह रहा है सामान्यतः एक परमाणु के नाभिक के केंद्र से इसकी बाह्यतम कक्षा की दूरी को परमाणु त्रिज्या कहते हैं। कोई अगर हमारे पास कोई एक परमाणु है, उसका नाभिक है, नाभिक से इसके बाहरी कोश तक की, मान लो इसमें जितने भी कोश हैं सबसे बाहरी कोश तक की दूरी क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है, ठीक है। कह रहा है किंतु क्वांटम यांत्रिकी के अनुसार इलेक्ट्रॉन की गति, निश्चित गति निश्चित स्थिति नहीं होती है। लेकिन क्वांटम मैकेनिक्स ने क्या कहा था, क्वांटम ने यह कहा था कि इलेक्ट्रॉन की कोई जो पोजीशन होती है वो फिक्स नहीं होती। इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, मूवेबल, मूवेबल होते हैं, ठीक है, गति करते रहते हैं लगातार, तो उसकी हम पोजीशन को फिक्स नहीं मानते हैं। तो कह रहा है कभी यह नाभिक के काफ़ी निकट और कभी यह बहुत दूर होते हैं, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन है कभी वो कहाँ होगा, नाभिक के घूमते घूमते नाभिक के पास आ जाएगा और कभी ये नाभिक से बहुत दूर चला जाएगा। इसलिए नाभिक के बाह्यतम कोश की दूरी निश्चित नहीं रहती है। तो सबसे जो बाहरी कोश होगा उसकी दूरी कोई फिक्स नहीं रहेगी, ठीक है, वेरी कर सकती है। अतः उपर्युक्त परिभाषा के स्थान पर परमाणु त्रिज्या की कई कार्यकारी परिभाषाएं प्रस्तुत की गई हैं, जिनमें दो प्रमुख मुख्य हैं, ठीक है, जो हमने अभी ऊपर पढ़ा था। मतलब कह रहा है कि नाभिक से सबसे बाहरी कोश तक की दूरी को हम क्या कहते हैं, परमाणु की त्रिज्या कहते हैं। इसी के आधार पर कुछ थ्योरियाँ या हम कह सकते हैं कि कुछ और परिभाषाएं जो हमारी निम्न है, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं क्या कह रहा है। वांडरवाल त्रिज्या।
नंबर एक, वॉन्डरवाल्स त्रिज्या। देखते हैं वॉन्डरवाल्स त्रिज्या क्या होती है। कह रहा है ठोस अवस्था में किसी तत्व के दो निकटतम अणुओं के निकटतम परमाणुओं के नाभिकों के मध्य की दूरी का आधा इस तत्व के परमाणु की वान डर वाल्स त्रिज्या कहलाती है। अब देखो कह रहा है दो निकटतम अणु, दो कैसे होंगे, निकटतम अणु होंगे, ठीक है। जैसे हम बात करें H2O हो गया एक, और दूसरा हम ले लें H2O, तो H2O की जगह पे अगर हम बात करें, चलो हम बात कर लेते हैं Cl की, ओके। अगर हम बात करें, ये हमने क्लोरीन के दो अणु ले ले, ठीक है। एक ये क्लोरीन का अणु है दो परमाणुओं से मिलकर बना है, एक ये क्लोरीन का अणु है जो दो परमाणुओं से मिलकर बना है, ठीक है। ये दो अणु हो गए Cl2 और ये क्या हो गया आपका Cl2। दो अणुओं के निकटतम परमाणु, अब इन दो अणुओं में ये जो दो पास वाले आपको परमाणु दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, इनमें ये जो दो पास वाले परमाणु आपको दिखाई दे रहे हैं, परमाणु के नाभिक के बीच की दूरी, इनका जो नाभिक होगा इसका और इसका दिखाई नहीं दे रहा है, ये लो, इसका, इसका नाभिक और इसका नाभिक, इन दोनों नाभिक के मध्य की दूरी का आधा इस तत्व के परमाणु की वान डर वाल्स त्रिज्या कहलाती है। अब इन दो परमाणुओं की मध्य की दूरी का आधा, यही क्या कहलाता है, यही कहलाता है हमारे परमाणु की त्रिज्या, ठीक है। इस तत्व के परमाणु की त्रिज्या कहलाता है। तो ये क्या कहलाएगी, इसकी त्रिज्या कहलाएगी। ठोस अवस्था में तत्वों के एक्स किरण अध्ययन से, यानी कि इनका एक्सरे करवाया गया था, ठीक है, यह दूरी ज्ञात की जा सकती है। ठोस अवस्था में अगर परमाणु हो तो अणु हो तो एक्सरे से हम इस दूरी को आ, मतलब ज्ञात कर सकते हैं। जिसका आधा वान डर वाल्स त्रिज्या होती है उसका आधा हम क्या कहते हैं, वान डर वाल्स त्रिज्या कहते हैं। जैसे चित्र एक में क्लोरीन परमाणु की वान डर वाल्स त्रिज्या प्रदर्शित की गई, जो निम्न दो परमाणु दो अणुओं के निकटतम परमाणुओं के नाभिक के बीच की दूरी की आधी, जो कि कितनी होती है, कैलकुलेटेड वैल्यू है वन पॉइंट एट जीरो एंगस्ट्राम, ठीक है। जहाँ X dot into Y upon two van der Waals त्रिज्या है, ये X dot X dot X dash into Y upon two van der Waals त्रिज्या। अब देखो उसने कह दिया कि जो दो दो अणु होते हैं, दो अणुओं के जो पास वाले परमाणु होते हैं, उन्हीं परमाणुओं के नाभिक की कुल बीच की दूरी को आधी को हम क्या कहते हैं, वान डर वाल्स त्रिज्या कहते हैं, ठीक है। ये हमने क्या ले लिया, Cl के दो अणु हैं हमारे पास, क्या है, Cl के दो अणु हैं, ठीक है। तो एक Cl का अणु ये है, ठीक, एक Cl का अणु ये है जिसमें एक Cl ये आपका यहाँ पर है एक Cl, और दूसरा Cl आपका ये है। ऐसे ही एक दूसरा अणु ये है जिसमें एक Cl आपका ये है और दूसरा Cl आपका ये है, ठीक है।
चार सी एल हो गए, यानी कि दो अणु बने हुए हैं हमारे दो सी एल सी एल से। तो अगर हम बात करें कि first molecule of C L two, तो ये क्लोरीन का पहला मॉलिक्यूल है, यानी कि क्लोरीन का पहला अणु है जिसमें एक का क्लोरीन ये है और दूसरा क्लोरीन ये है। तो क्लोरीन पहले को इन्होंने एक्स दे दिया और दूसरे क्लोरीन को इन्होंने क्या दे दिया, वाई दे दिया। ऐसे दूसरे वाले क्लोरीन को इसको एक्स डैश दे दिया, इसको क्या कह दिया, वाई डैश कह दिया, ठीक है। तो इन्होंने दोनों क्लोरीन के अणुओं को अलग अलग नाम दे दिया। अब अगर हम बात करें इसके वॉन्डरवाल त्रिज्या की, तो वॉन्डरवाल त्रिज्या क्या होती है? वॉन्डरवाल त्रिज्या होती है, जैसे हमने मान लिया दो निकटतम हमारे परमाणु यही तो हैं किसी अणु के, ये दो अणु हैं हमारे पास, तो इन दो अणुओं के निकटतम परमाणु हमारे पास ये हैं, उन्हीं निकटतम परमाणुओं के नाभिक के बीच की दूरी की आधी को, उन्हीं दो निकटतम परमाणुओं के नाभिकों के बीच की दूरी के आधे को हम क्या कहेंगे, वॉन्डरवाल त्रिज्या कहेंगे, ठीक है। तो ये हमने क्या कह दिया, इस आधी दूरी को हमने कह दिया वॉन्डरवाल त्रिज्या, जो कि कितनी होती है, आधी होती है दोनों नाभिकों के बीच की दूरी। ये एक्स डैश यहाँ से यहाँ तक और ये क्या आपका वाई, तो X X dash into Y, इन दोनों को गुणा कर दो और बटे में क्या कर दो, दो, ठीक है, इन दो इन दोनों को गुणा बटे दो। तो और अगर हम बात करें और ये टोटल दूरी क्या कहलाती है आपकी, दोनों नाभिकों के बीच की कुल दूरी को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं van der Waals distance, van der Waals distance इसको कहते हैं, ठीक है, जो कि क्या होता है एक्स इंटू वाई, ठीक है, दोनों का मल्टीपल होता है। तो ये कितना हो जाएगा भाई, देखो आधी दूरी क्या थी 1.8, तो इन दोनों की दूरी कितनी हो जाएगी थ्री पॉइंट सिक्स जीरो। तो अगर हम वॉन्डरवाल त्रिज्या की बात करें तो इसके बीच की जो दूरी है वो दे रखी कैलकुलेटेड वैल्यू होती है 1.80, तो इन दोनों का मान कितना आ जाएगा, एक की वैल्यू अगर हम बात करें एक्स डैश इक्वल टू हमारा कितना है वन पॉइंट एट जीरो, यही तो है भी आधी दूरी, तो इस एक्स डैश ये हो जाएगा और वाई हमारा क्या हो जाएगा, वाई भी हमारा इतना ही हो जाएगा वन पॉइंट एट जीरो। तो ये क्या हो जाएगा X into Y, X dash Y. तो इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा three point two upon three point six zero upon two, इससे इसको डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा वन पॉइंट एट एंगस्ट्राम, ठीक है, वन पॉइंट एट जीरो एंगस्ट्राम आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो ये हो गई आपकी वॉन्डरवाल डिस्टेंस और वॉन्डरवाल रेडियस, ठीक है। डिस्टेंस कितनी होगी इतनी, और डिस्टेंस की आधी क्या हो जाएगी आपकी रेडियस हो जाएगी। ये सेकंड मॉलिक्यूल है। अगर हम बात करें कोवेलेंट रेडियस, तो कोवेलेंट रेडियस आपकी क्या हो जाएगी, कोवेलेंट रेडियस देखो क्या होती है, ये हमारा एक मॉलिक्यूल है, ठीक है, एक मॉलिक्यूल के अंदर जो दो परमाणु हैं, एक मॉलिक्यूल में दोनों परमाणुओं के बीच की नाभिक की दूरी के आधे को हम क्या कहेंगे, कोवेलेंट रेडियस। ये दो हमारे पास परमाणु हैं, ठीक है, इन दोनों परमाणुओं के नाभिकों के बीच की दूरी के आधे को हम क्या कहेंगे, कोवेलेंट रेडियस, ठीक है। ये दोनों मॉलिक्यूल्स हैं आपके और इनके बीच की दूरी एक्स और वाई के नाभिक के बीच की दूरी इतनी है, इसका आधा कर दो तो ये क्या कहलाएगी हमारी, ये वाली कहलाएगी आपकी कोवेलेंट रेडियस, ये कहलाएगी, ठीक है। तो कोवेलेंट रेडियस क्या हो जाएगी, एक्स और वाई की दूरी की आधी, तो ये एक्स और वाई आ गया, इसका आधा कर दो, एक्स और वाई ये कैलकुलेटेड वैल्यू है 1.99, ठीक है, इसकी आधी कर दोगे तो क्या आ जाएगा 0.99 एंगस्ट्राम आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया रेडियस, कौन सी, कोवेलेंट। अगर हम बात करें इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस आपकी क्या हो जाएगी, तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस आपकी हो जाएगी कि दोनों न्यूक्लियस के बीच की दूरी को, दोनों न्यूक्लियस के बीच की दूरी क्या कहलाएगी आपकी इंटरन्यूक्लियस डिस्टेंस, जो कि एक्स वाई इक्वल टू कितनी 1.99 एंगस्ट्राम है, ओके। इधर देखो ये दो सी एल सी एल परमाणु हैं, जिनमें अगर हम बात करें एक क्लोरीन का नाभिक ये है, दूसरे का नाभिक ये है, लेकिन एक क्लोरीन के नाभिक से बाहरी कोश तक की दूरी कितनी है 1.8 एंगस्ट्राम, इसी को हम क्या कहेंगे, आयनिक रेडियस कहेंगे, ठीक है। इस पे ये जो आयन लगा हुआ है, जब आयन लग जाएगा तो उसको क्या, वो क्या कहलाएगी आपकी आयनिक रेडियस कहलाएगी, ठीक है। ये हो गया आपका क्लोरीन परमाणु के सहसंयोजक वान डर वाल व आयनिक त्रिज्याएं, इसमें सभी हो गई आपकी, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है किसको, ये कहाँ गया, त्रिज्याएं हैं, ठीक है। आगे कह रहा है परमाणु त्रिज्या या सहसंयोजक त्रिज्या कहते हैं, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, परमाणु त्रिज्या या सहसंयोजक त्रिज्या कहते हैं, ठीक है। इसी को कोवेलेंट को, कोवेलेंट रेडियस, परमाणु त्रिज्या या सहसंयोजक त्रिज्या कहलाती है। सामान्यतः इसे किसी परमाणु के नाभिक और उसकी बाह्यतम कक्षा की दूरी के बराबर मान सकते हैं हम। किसी परमाणु के नाभिक और उसकी बाह्यतम कक्षा की दूरी के बराबर हम इसको मानते हैं, इसे एंगस्ट्राम से व्यक्त किया जाता है, ठीक है। कह रहा है सहसंयोज सहसंयोजक त्रिज्या को ही सामान्यतः परमाणु त्रिज्या कहा जाता है। जो हमारी सहसंयोजक त्रिज्या होती है उसी को हम क्या कह देते हैं, परमाणु त्रिज्या कह देते हैं। इसका मापन एक्स किरण यानी कि एक्स रे इलेक्ट्रॉन विवर्तन आदि से किया जाता है। चित्र एक के अनुसार कह रहा है क्लोरीन की सहसंयोजक त्रिज्या कितनी हो जाएगी आपकी, एक्स वाई अपॉन टू। तो ये हमारा एक्स वाई कितना था one point nine nine upon दो से भाग कर दो तो कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन नाइन एंगस्ट्राम। कह रहा है सहसंयोजक त्रिज्या वान डर वाल त्रिज्या से छोटी होती है। अब हमारी जो कोवेलेंट कोवेलेंट रेडियस होती है वो किससे कम होती है, वान डर वाल्स रेडियस से कम होती है, ठीक है। कोवेलेंट रेडियस किससे कम होगी, वान डर वाल्स रेडियस से कम होगी। आगे कह रहा है परमाणु त्रिज्याओं की आवर्तिता, यानी कि आवर्त में परमाणु त्रिज्याएं किस तरह से वेरी करती हैं, ठीक है। तो कहा आवर्त सारणी में किसी आवर्त में दाएं चलने पर, दाहिने चलने पर परमाणु क्रमांक में वृद्धि के साथ साथ उनकी परमाणु त्रिज्या हैलोजन तक घट जाती है, क्योंकि नाभिक में प्रोटॉन बढ़ने से नाभिकीय आवेश तो बढ़ जाता है, जबकि इलेक्ट्रॉनों के कोशों की संख्या वही रहती है। अब देखो, अगर हम आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाएंगे, ठीक है, लेफ्ट टू राइट जाने पर क्या होगा, जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो परमाणु क्रमांक में तो वृद्धि हो जाती है, लेकिन साथ साथ उनकी जो त्रिज्या होती है वो हैलोजन तक घटती रहती है। लेफ्ट जहाँ तक हम जाएंगे अब आपको मिलेंगे जो गैसें क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, वहाँ तक इनकी त्रिज्या जो है वो घटती रहती है, घटती रहती है। लेकिन साथ ही साथ होता क्या, ये क्यों घटती है, नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या तो बढ़ती जाएगी, प्रोटॉनों का नाभिकीय आवेश तो बढ़ता जाएगा, प्रोटॉनों की संख्या बढ़ेगी तो नाभिकीय आवेश भी बढ़ता जाएगा। कह रहा है जबकि इलेक्ट्रॉनों के कोशों की संख्या वही रहती है, लेकिन इलेक्ट्रॉनों के जो कोश होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं उनकी संख्या सेम रहती है। प्रोटॉनों के बढ़ने से नाभिक और इलेक्ट्रॉनों के बीच आकर्षण बढ़ जाता है। जब ये प्रोटॉन प्रोटॉन बढ़ते जाते हैं उसके नाभिक में, तो नाभिक और इलेक्ट्रॉन इनके बीच में क्या होता है, आकर्षण बढ़ जाता है, ठीक है, एक दूसरे को बहुत तेज़ी से अपनी ओर आकर्षित कर लेने लगते हैं, जिससे इलेक्ट्रॉन नाभिक के पास आ जाते हैं और परमाणु त्रिज्या घट जाती है। भाई नाभिक उसके नाभिक में जब प्रोटॉनों की संख्या बढ़ती जाएगी और बाहर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनों के बीच में क्या होगा, नाभिक ज़्यादा होंगे तो इलेक्ट्रॉनों के बीच में उतना ही ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, जिससे कि बाहरी कोश थोड़ी सी स्लाइटली अंदर की ओर धंस जाएगी और क्या होगा, त्रिज्या कम हो जाएगी, ठीक है, परमाणु त्रिज्या घट जाएगी। जैसे अगर हम बात करें आवर्त सारणी सेकंड ग्रुप में अगर हम बात करें तो कह रहा है lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. तो इनकी जो परमाणु त्रिज्याएं होती हैं वो देखो कितनी है, पहले लिथियम की कितनी 1.323, बेरिलियम की अगर हम बात करें तो 0.89, ये कम हो गई है। इसकी अगर हम बात करें बोरान की तो 0.80, कार्बन की अगर हम बात करें तो 0.77, नाइट्रोजन की अगर हम बात करें तो 0.74, ऑक्सीजन की अगर हम बात करें तो 0.74, फ्लोरीन की अगर हम बात करें तो 0.72। तो इनमें बहुत कम परमाणु त्रिज्याएं, मतलब थोड़ा थोड़ा डिफरेंट कम हुआ है, पहले सबसे ज़्यादा फिर और कम, फिर और कम, यानी कि इसमें के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या बढ़ती जा रही है, जो बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच रहा है, जिससे कि त्रिज्या हल्की हल्की कम होती चली आई है, ठीक है, हैलोजन तक। नेक्स्ट हमारा दूसरा कह रहा है किसी वर्ग, ठीक है, किसी वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर, ये जो ऐसी लाइनें होती हैं इनको कहते हैं वर्ग, इनमें ऊपर से नीचे आने पर परमाणु क्रमांक बढ़ने के साथ परमाणु त्रिज्या बढ़ती जाती है। परमाणु क्रमांक तो बढ़ेगा ऊपर से नीचे आओगे तो, और साथ ही साथ क्या होगा, परमाणु त्रिज्या भी बढ़ती जाएगी, जिससे नाभिकीय आवेश यानी कि प्रोटॉन के कारण का बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉनों पर प्रभाव कम होने लगता है।
वह त्रिज्या बढ़ती जाती है, जिससे क्या होता है, जो हमारा नाभिकीय आवेश होता है, यानी कि प्रोटॉनों के कारण जो आवेश उत्पन्न होता है उसे नाभिकीय आवेश कहते हैं। उसका जो प्रभाव होगा वो कैसा होगा, बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों पर कम होने लगेगा। बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन होंगे उन पर नाभिक का प्रभाव कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। इसलिए ये क्या करता है, उसको अपनी ओर खींच नहीं पाता है। तो ये क्या अगर अगर हम फर्स्ट ग्रुप ले लें तो इसमें इसके तत्व दे रखे हैं लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम। तो इनकी अगर हम एंगस्ट्राम में परमाणु त्रिज्या की अगर हम बात करें तो परमाणु त्रिज्या क्या हो जाएगी, जो हमारा फर्स्ट है लिथियम, इसकी परमाणु त्रिज्या कितनी है 1.23, सेकंड वाले की सोडियम की कितनी है 1.57। तो देखो त्रिज्या बढ़ रही है, क्या हो रहा है, ऊपर से नीचे आने पर त्रिज्याएं बढ़ती जाती हैं। क्यों बढ़ती जाती हैं, अभी यहाँ पर आपने देखा था ऊपर से नीचे आएंगे तो परमाणु क्रमांक बढ़ेगा और त्रिज्या भी बढ़ जाती है, जिससे नाभिकीय आवेश, प्रोटॉन के कारण जो नाभिकीय आवेश उत्पन्न होता है का बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों पर प्रभाव कम होने लगता है, ठीक है। इलेक्ट मतलब नाभिक में जो प्रोटॉन होंगे उसका आवेश क्या होगा, बाहरी कक्षा पे कम पड़ने लगता है, ठीक है। पहले ज़्यादा पड़ रहा था तो कम हो रहा था, अब इस, इसका कोई ज़्यादा इस पर इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, तो परमाणु त्रिज्या लगातार क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, ठीक है, परमाणु क्रमांक बढ़ने के साथ साथ। ये देखो, ये ऊपर से नीचे आने पर परमाणु त्रिज्याएं बढ़ती हैं, इनको ध्यान रखना है, ठीक है। ये आपको याद करना है, ये वैल्यू कैलकुलेटेड है, इसको हम कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा विशिष्ट प्रवृत्तियां। इसके अलावा क्या होता है, अभी हम लेफ्ट टू राइट गए थे और ऊपर से नीचे आ गए। थर्ड पॉइंट हमारा क्या कह रहा है, कुछ स्पेशल कंडीशंस होती हैं। नंबर एक, संक्रमण धातुओं के परमाणुवीय त्रिज्याओं के मानों में श्रेणी में बाएं से दाएं जाने पर कम व आयनित परिवर्तन होता है। जैसे कि प्रथम श्रेणी के संक्रमण तत्वों के परमाणुवीय त्रिज्याओं के मान निम्न प्रकार होते हैं। अब देखो जो हमारे संक्रमण संक्रमण तत्व होते हैं उनमें क्या होगा, अगर आप बाएं से दाएं जाओगे तो कम व आयनिक अनियमित परिवर्तन होता है। परिवर्तन कैसा होगा, कम होगा, और ऐसा नहीं है कि पहले में जीरो, पहले में वन का परिवर्तन हो गया उसके अगले में भी उतना ही परिवर्तन हो जाएगा, तो ये कैसा होता है, अनियमित होता है, ठीक है। कहीं कम हो जाएगा तो कहीं ज़्यादा हो जाएगा। जैसे अगर हम बात करें स्कैंडिनियम, इस स्कैंडियम की, तो स्कैंडियम की जो त्रिज्या होगी वो कितनी होगी, 1.44। टाइटेनियम की त्रिज्या कितनी होगी, 1.32, और वेनेडियम की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, 1.22। क्रोमियम की त्रिज्या आपकी कितनी हो जाएगी, 1.17, ठीक। और मैग्नीशियम की कितनी हो जाएगी, 1.17, आयरन की 1.17, कोबाल्ट 1.17, निकल 1.15, कॉपर 1.17 और जिंक आपका कितना हो जाएगा, 1.25, ठीक है। तो इनमें कोई वो नहीं है कि लगातार बराबर ही घटे, ठीक है।
क्या क्या होती हैं, अनियमित होती हैं। अब देखो यहाँ से पहला वाला देखा आपने स्कैंडियम, तो यहाँ से यहाँ पर मान लो कुछ अंतर प्राप्त हुआ हमें, आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर भी हमें कुछ अंतर प्राप्त हुआ, ठीक है, दस का। आगे बढ़ोगे तो हमें कितने का अंतर मिला, यहाँ पर पाँच का अंतर मिला। आगे और बढ़े हमें तो यहाँ पर जीरो का अंतर मिला, और आगे बढ़े तब भी हमें जीरो का अंतर मिला, और आगे बढ़े तो हमें कितने का अंतर मिला, एक का अंतर मिला, और आगे बढ़े तो एक का, और आगे बढ़े तो इसमें एक कितने की वृद्धि, इसमें दो की वृद्धि हो गई, और आगे बढ़ जाओ तो इसमें कितने की वृद्धि हो गई, इसमें तो आठ की वृद्धि हो गई। तो ये अनियमित परिवर्तन होते हैं, ठीक है। सेकंड क्या है, संक्रमण धातुओं के बारे में अगर हम बात करें तो कह रहा है किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों के नाभिकीय आवेश में वृद्धि होती जाती है, जिससे नाभिकीय आकर्षण बढ़ बल नाभिकीय आकर्षण क्या होता है, बढ़ता जाता है, और जिसके परिणाम स्वरूप परमाणुवीय त्रिज्याओं के मान घटते जाते हैं। भाई नाभिकीय आवेश बढ़ता जाएगा तो नाभिकीय आवेश क्या करेगा, बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा और क्या होंगी, उनकी त्रिज्याएं कम होती जाएंगी। अगला कह रहा है संक्रमण तत्वों में इलेक्ट्रॉनों इलेक्ट्रॉन भीतरी एन माइनस वन डी कक्षकों में भरे जाते हैं, जो कि नाभिक और बाह्यतम एन एस कक्षकों के बीच स्थित होते हैं। अतः ये इलेक्ट्रॉन नाभिक नाभिकीय आकर्षण को बाह्यतम एन एस इलेक्ट्रॉनों पर पहुंचने में बाधक उत्पन्न करते हैं। इसे ही क्या कहते हैं, परिरक्षण कहते हैं। क्या कहते हैं, शील्डिंग इफेक्ट कहते हैं इसे, ठीक है, शील्डिंग इफेक्ट कहते हैं। अब देखो ये क्या होता है, संक्रमण तत्वों के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कहाँ पर जाते हैं, एन माइनस वन डी। अब ये एन माइनस क्या होता है, मान लो थ्री डी और फोर एस की अगर हम बात करें तो इसको कहते हैं एन, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, ये जो आगे लिखा होता है संख्या इसको हम एन कहते हैं। तो N minus one D, N minus one D, तो ये जो एन माइनस वन डी होता है ये बताता है कि जो हमारा लास्ट कोष है ये फोर एस है, तो इसका हम एन की जगह पे क्या लिखेंगे, फोर माइनस वन और क्या आ जाएगा डी, तो four minus one equal to क्या होगा, थ्री डी, तो ये थ्री डी आ जाएगा। इसके बाद में क्या होगा हमारा फोर एस, तो ये कहता है एन माइनस वन डी, जो सबसे लास्ट वाला कोष है उसमें से हम एक को घटा देंगे तो हमें एक अंदर वाला कोष मिल जाएगा जो कि डी वाला होगा कोष, ठीक है, उसमें इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे, ठीक है। तो ये इसी में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं जब आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हो। ये डी सॉरी ये संक्रमण तत्वों का, तो यही ये अगर हम बात करें, मान लो हमारा ये कौन सा सेल है और एक ये कौन सा सेल है, तो ये वाला सेल हमारा कैसा होगा, एन एस सेल, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं फोर एस, और ये वाला सेल होगा हमारा कौन सा, ये होगा हमारा एन माइनस वन डी, जिसे हम कहते हैं थ्री डी। अब इन्हीं इनमें दोनों में इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब ये वाले जो इलेक्ट्रॉन होते हैं थ्री डी वाले, यानी कि एन माइनस वन वाले, ये एन माइनस वन में कक्षक भरे जाते हैं जो नाभिक और बाह्यतम, तो ये नाभिक नाभिक है और सबसे बाहर क्या है एन एस, ये वाले, तो नाभिक और बाह्यतम एन बाह्यतम एन एस कक्षकों के बीच स्थित होते हैं, ठीक है।
जो क्या करते हैं, इसके नाभिक के और इनके बीच में अट्रैक्शन पैदा नहीं होने देते, मतलब बाहर क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन पर पहुंचने में बाधा उत्पन्न करते हैं। आकर्षण को, नाभिकीय आकर्षण को एन एस इलेक्ट्रॉनों पर पहुंचने में क्या करते हैं, ये बाधा उत्पन्न करते हैं। कौन से, थ्री डी वाले या एन माइनस वन डी वाले इलेक्ट्रॉन। तो ये हमारा क्या है, सबसे बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन, तो इसको क्या कहेंगे, नाभिकीय द्वारा आकर्षण। तो नाभिकीय द्वारा आकर्षण हो रहा है आपका, ठीक है। तो नाभिकीय द्वारा आकर्षण क्या हो रहा है, सबसे बाहर कोश वाले इलेक्ट्रॉन और ये सबसे बाहरी कोश वाले इलेक्ट्रॉन, ये नाभिक, तो ये नाभिक द्वारा आकर्षण हो रहा है। सबसे बाहरी कोश क्या है हमारी, एन एस कक्षक, उससे अंदर वाली कोश क्या है हमारी, D, N S minus N S N minus one D. तो ये क्या आ जाएगी हमारे थ्री डी आ जाएगी, मान लिया ये नाभिक हो गया हमारा, ठीक है। ये स्ट्रक्चर आप बनाना चाहो तो बना देना, ठीक है, याद रखना इसको। कह रहा है ये दोनों प्रभाव विपरीत दिशा में कार्यरत होने के कारण एक दूसरे को उदासीन कर देते हैं। अब देखो जितना ये अट्रैक्ट करेंगे उतना ही ये रिपेल करेंगे, तो ये कैसा हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। और क्या हो जाएंगे, ये उदासीन एक दूसरे को कर देंगे। अब देखो एक छोटी सी हेडिंग आती है कि लैंथेनाइड संकुचन क्या होता है, तो ये ये आपको याद रखना है कि आंतरिक संक्रमण तत्वों, आंतरिक संक्रमण तत्वों की अगर हम बात करें लैंथेनाइडों और एक्टिनाइडों के लिए बाईं ओर से दाईं ओर चलने पर परमाणु त्रिज्या क्रमशः घटती जाती है। जब आप बाईं ओर से दाईं ओर जाओगे तो परमाणु त्रिज्याएं क्या होती जाएंगी, घटती जाएंगी। यह घटने की प्रक्रिया सबसे अधिक लैंथेनाइडों में देखी जाती है, ठीक है। परमाणु त्रिज्या सबसे ज़्यादा किसमें देखी जाती है, बाएं से दाएं जाने पर लैंथेनाइडों में, जिससे हम क्या कहते हैं, लैंथेनाइड संकुचन कहते हैं, यानी लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान ध्यान रखना है। लेफ्ट टू राइट जाओगे जब तो लैंथेनाइडों में त्रिज्या घटती जाती है, इसे ही हम क्या कहते हैं, लैंथेनाइड संकुचन कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है आयनिक त्रिज्या, आयनिक रेडियस, ठीक है। अब देखो आयनिक त्रिज्या क्या होती है, कैसा क्या होता है इसमें, कह रहा है किसी आयन में नाभिक से लेकर इलेक्ट्रॉन अभ्र, इलेक्ट्रॉन अभ्र मतलब क्लाउड, जहां पर इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना ज़्यादा हो, जैसे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन जहां पर हो उसको हम कहते हैं नाभिकीय अभ्र या इलेक्ट्रॉन क्लाउड के प्रभाव क्षेत्र तक की दूरी को आयनिक त्रिज्या कहते हैं। भाई कोई हमारे पास आयन है, उसके नाभिक से लेकर, ये हमारा कोई आयन है, ठीक है, मान लो ये क्या हमारा सी एल माइनस आयन, तो इसके नाभिक से लेकर बाहर जहाँ तक इलेक्ट्रॉन पाए जाएंगे उसी क्षेत्र को हम क्या कहेंगे, उसी दूरी को हम क्या कहेंगे, आयनिक त्रिज्या। यहाँ तक अगर इलेक्ट्रॉन पाए गए तो इसको हम क्या कहेंगे, आयनिक त्रिज्या कहेंगे, ठीक है।
ये हो गई आयनिक त्रिज्या। कह रहा परमाणुवीय त्रिज्या के समान इसे भी एंगस्ट्रॉम में ही व्यक्त किया जाता है, ठीक है। तो देखो एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है दस की घात माइनस दस मीटर, एक नैनोमीटर बराबर होता है दस की घात माइनस नौ मीटर, और अगला है एक पिकोमीटर बराबर दस की घात माइनस बारह मीटर होता है। ये आपको याद रखना है। अब देखो कह रहा है धनायन तथा ऋणायन की आयनिक त्रिज्याएं, धनायन तथा ऋणायन की आयनिक त्रिज्याएं क्या होती हैं, धनायन और ऋणायन की आयनिक त्रिज्याएं। तो धनायन कब बनता है, जब कोई परमाणु अपना इलेक्ट्रॉन त्याग देता है तो वो कैसा हो जाता है, धनायन हो जाता है। जब कोई इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेता है तो कैसा हो जाता है, वो ऋणायन हो जाता है, ठीक है। अब इन्हीं की त्रिज्याएं घटेंगी बढ़ेंगी। कह रहा परमाणु विद्युत उदासीन होते हैं, यानी कि उन पर कोई भी चार्ज नहीं होता है। कैसे होता है, उदासीन होते हैं, तथा वे इलेक्ट्रॉन खोकर या ग्रहण करके आयन में बदल जाते हैं। या तो इलेक्ट्रॉन वो खो देंगे तो प्लस का आएगा आएगा उस पर एक इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी, और ग्रहण कर लेगा तो क्या आ जाएगा, माइनस, यानी कि अधिकता हो जाएगी इलेक्ट्रॉन की। क्या बनाते हैं, आयन में बदल जाते हैं। धनायन परमाणु में एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन खोने के उपरांत बनता है। जो धनायन परमाणु, जो धनायन होता है हमारा, वो कब बनेगा, जब एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन वो परमाणु क्या करेगा, लूज कर देगा, खो देगा या किसी अन्य आइटम को दे देगा, तब हमारा क्या बनेगा, धनायन बनेगा। कह रहा है किसी परमाणु के धनायन की त्रिज्या उसके मूल परमाणु की त्रिज्या से कम होती है। जो मूल परमाणु होगा हमारा, मान लो हमने ये क्या हाइड्रोजन, इसकी त्रिज्या कितनी है, इसकी त्रिज्या हमने मान ली zero point five fifty angstrom, ठीक है। अगर हम इसके आयन की बात करें प्लस, तो इसकी जो त्रिज्या होगी वो कैसी होगी, जीरो पॉइंट फोर फाइव एंगस्ट्राम या इससे कम, ठीक है, मूल त्रिज्या से कम होती, क्योंकि परमाणु से इलेक्ट्रॉन निकल जाने के बाद प्रभावी नाभिकीय आवेश बढ़ जाता है। इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे तो नाभिकीय आवेश कैसा हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी कि बाहरी कोश को वो थोड़ा हल्का सा खींचने लगेगा, ठीक है, तो त्रिज्या कम हो जाएगी। जो बचे हुए इलेक्ट्रॉनों को प्रबलता के साथ केंद्र की तरफ आकर्षित करता है। प्रोटॉन क्या करेंगे, बाहरी कोश से इलेक्ट्रॉन निकल गया तो प्रोटॉन क्या करेंगे, अपनी ओर बाहरी कोश को हल्का सा खींच लेंगे, जिससे कि त्रिज्या में क्या आ जाएगी, कमी आ जाएगी। अगर हम बात करें सोडियम परमाणु की, ठीक है, तो सोडियम की परमाणु त्रिज्या कितनी होती है, one point one point five seven angstrom. अब देखो अगर हम इसके सोडियम का आयन ले लें, क्या ले लें, सोडियम का आयन अगर हम ले लें तो इसकी त्रिज्या कुछ कम हो जाएगी। ये हमारे पास सोडियम का आयन Na+ की आयनिक त्रिज्या, तो इसकी आयनिक त्रिज्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, जीरो पॉइंट नाइन फाइव एंगस्ट्राम आ जाएगी, जीरो पॉइंट नाइन फाइव एंगस्ट्राम आ जाएगी, जो कि मूल त्रिज्या से कम है, ठीक है। तो आयनिक त्रिज्या कैसी होती है, मूल त्रिज्या से हमेशा कम रहती है। नेक्स्ट हमारा है ऋणायन, ठीक है, ऋणायन किसी परमाणु में एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन के योग से बनते हैं। कोई परमाणु चाहे एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले, चाहे एक से अधिक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले, तब उस पर क्या आ जाता है, ऋण का चार्ज आ जाता है, ठीक है, उसी को हम कहते हैं ऋणायन, जिससे प्रभावी नाभिकीय आवेश कम हो जाता है। अब जो प्रभावी नाभिकीय आवेश था वो कैसा हो गया, कम, तथा इलेक्ट्रॉन अभ्र फैल जाता है। अब जो इलेक्ट्रॉनों का अभ्र था वो और दूर दूर फैल जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन काफ़ी दूर तक प्रेजेंट हो जाएंगे। इस कारण आयनिक त्रिज्या सदैव अपने मूल परमाणु की त्रिज्या के आकार से बड़े होते हैं। क्या होता है, ऋणायन सदैव अपने मूल परमाणु के आकार से बड़े होते हैं। मान लो ये हमारे पास Cl का परमाणु था, तो ये कैसा था हमारा, मतलब उदासीन था, ठीक है, ये कैसा था हमारे, उदासीन था, यानी कि क्लोरीन का एक परमाणु है। अब इसने क्या करा, एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर दिया, ठीक है, यानी सॉरी एक इलेक्ट्रॉन इसने ग्रहण कर लिया, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन इसने ग्रहण कर लिया, तो जो हमारे पास बनेगा वो इससे कुछ ज़्यादा, मतलब उसका आकार कुछ ज़्यादा हो जाएगा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने के बाद, ठीक है। तो ऐसा लगता है कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन काफ़ी दूर तक फैले हुए हैं, बड़े आकार के होते हैं। तो बड़े आकार के होंगे तो भाई त्रिज्या कैसी हो जाएगी उसकी, देखो क्लोरीन परमाणु की त्रिज्या कितनी है, 0.99 एंगस्ट्राम, ये क्लोरीन परमाणु की त्रिज्या है, ठीक है। और अगर हम बात करें क्लोरीन आयन की त्रिज्या, तो क्लोरीन की आयनिक त्रिज्या क्या हो जाएगी आपकी 0.81 एंगस्ट्राम, 0.81 एंगस्ट्राम। अब देखो यहाँ पर ये कमी हो गई भाई, क्लोरीन की पहले त्रिज्या कितनी थी, थी 0.99 एंगस्ट्राम, और क्लोरीन आयन की त्रिज्या कितनी हो जाएगी आपकी 0.81। तो ये कैसे हो जाएगी, फिर ऋणायन क्या होता है, ऋणायन का आकार सदैव मूल परमाणु से बड़ा होता है। जब मूल परमाणु से बड़ा होगी तो इसकी त्रिज्या भी बड़ी होनी चाहिए, इसकी त्रिज्या कितनी होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, 0.21 या 0.25 एंगस्ट्राम, मतलब कि जो पहली त्रिज्या है इससे ये कुछ बड़ी होगी, ठीक है, ये नहीं होगी, इससे कुछ बड़ी। जब आकार बढ़ जाएगा तो उसकी त्रिज्या भी बढ़ जाएगी, ठीक है, ये है आपकी कहानी। कह रहा है आयनिक त्रिज्या के आवर्ती गुण। अब हम बात करते हैं कि आयनिक त्रिज्याओं के आवर्ती गुण, आवर्त में लेफ्ट राइट करने से आयनिक त्रिज्या पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो नंबर एक कह रहा है आवर्त में आयनिक त्रिज्याओं में परिवर्तन, किसी आवर्त में आयनिक त्रिज्याओं में परिवर्तन किस प्रकार होता है। कह रहा है सामान्यतः आयनिक त्रिज्या आवर्त में बाएं से दाएं बढ़ते समय क्रमशः घटती जाती है। जब आप बाएं से दाएं जाओगे तो आवर्त त्रिज्या तो त्रिज्याएं क्या होंगी, क्रमशः घटती जाएंगी। और नाभिकीय आवेश में वृद्धि के फलस्वरूप परमाणु तथा आयन के आकार छोटे होते जाते हैं। परमाणु और आयन के आकार क्या हो जाएंगे, छोटे हो जाएंगे, किससे, नाभिकीय आवेश में वृद्धि होगी, ठीक है। परमा, जब परमाणु क्रमांक बढ़ेगा तो उसके उसमें प्रोटॉनों की वृद्धि होती जाएगी, जिससे कि नाभिकीय आवेश बड़ा हो जाएगा। बड़ा होने के कारण क्या होगा, परमाणु तथा उसके आयन के आकार आकार कैसे हो जाएंगे, छोटे हो जाएंगे, ठीक है। नाभिकीय आवेश ज़्यादा होगा तो बाहरी इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा अपोज करेगा, ठीक है, खींचेगा। आकार में कमी परमाणु के धात्विक गुण पर प्रभाव डालता है। ये जो आकार में कमी होगी ये क्या बताता है, उसके धात्विक पर प्रभाव डालता है, ठीक है। यदि दो परमाणुओं के आकार के आकार के लगभग समान हो तो जिस परमाणु का परमाणु क्रमांक अधिक होता है वह कम धात्विक होता है। अब कह रहा अगर दो परमाणु हैं हमारे पास, उनके आकार कैसे हैं, लगभग समान है, तो परमाणुओं का जो परमाणु क्रमांक अधिक होगा उनमें से एक परमाणु ऐसा होगा जिसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा होगा, ठीक है, वह कैसा होगा, कम धात्विक होगा। वह कह रहा वह कम धात्विक होगा जिसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा होगा। मान लो आयन हम ले लिथियम आयन, बेरिलियम आयन, इस पर देखो एक इलेक्ट्रॉन कम है, आयनिक त्रिज्या कितनी है पॉइंट सिक्स जीरो, दो इलेक्ट्रॉन कम है, आयनिक त्रिज्या जीरो पॉइंट थ्री वन, तीन इलेक्ट्रॉन कम जीरो पॉइंट टू वन, कार्बन पे देखो चार इलेक्ट्रॉन कम तो पॉइंट वन सिक्स, नाइट्रोजन तीन इलेक्ट्रॉन कम वन पॉइंट सेवन वन, ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, सॉरी ऑक्सीजन के पास दो इलेक्ट्रॉन आ गए हैं, दो इलेक्ट्रॉन प्राप्त हो गए हैं, ठीक है, यानी कि इसने इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिए हैं, तो इसने भी तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिए हैं, तो इसकी वन पॉइंट फोर, फ्लोरीन के पास एक इलेक्ट्रॉन है तो वन पॉइंट थ्री सिक्स। ये आपको वैल्यूज आपको याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है, वैल्यूज आपको ये याद रखनी पड़ेंगी, ठीक। तो ये इसमें आपको ये कुछ नहीं देखना है, इसका कोई मीन्स नहीं है। सेकंड अगर हम बात करें वर्ग यानी ग्रुप में आयनिक त्रिज्या में परिवर्तन, ग्रुप में आयनिक त्रिज्या में क्या परिवर्तन होता है, ग्रुप मतलब ऊपर से नीचे आते हैं, ठीक है, इन लाइनों को हम कहते हैं ग्रुप। पहला वर्ग में नीचे की ओर बढ़ने पर आयनिक त्रिज्या क्रमशः बढ़ती जाती है, ऊपर से जब नीचे आओगे तो आयनिक त्रिज्या क्या होगी, बढ़ती जाएगी। यह परिवर्तन परमाणुवीय त्रिज्या में परिवर्तन के अनुरूप ही है। परमाणु त्रिज्या में जिस तरह से परिवर्तन होता है उसी के कारण उसकी आयनिक त्रिज्या भी बढ़ती जाती है। इसका कारण भी परमाणु में उत्तरोत्तर नई कक्षा का जुड़ना है। इसका कारण क्या है कि जब हम एक ग्रुप से उतरकर नीचे आएंगे तो अगले ग्रुप में हमें एक नया कोष मिल जाएगा, ठीक है, या नई कक्षा जुड़ जाएगी। इसी के कारण क्या होगा, उसका त्रिज्या भी बढ़ जाएगी, ठीक है। लैंथेनाइड संकुचन का प्रभाव आयनिक त्रिज्याओं पर भी परमाणु त्रिज्याओं के अनुरूप ही होता है। जो लैंथेनाइड संकुचन अभी हमने देखा था उनका प्रभाव क्या होता है, आयनिक त्रिज्याओं पर परमाणुवीय त्रिज्याओं के अनुरूप ही होता है। जैसे परमाणु त्रिज्याएं बढ़ती जाती हैं ठीक उसी तरह से आयनिक लैंथेनाइड संकुचन भी होता है। अच्छा, अगर हम बात करें, कुछ हमने यहाँ पे एलिमेंट हैं, देखो आपको दिखाई दे रहे हैं, कुछ आयन और आपकी त्रिज्याएं दे रखी हैं। लिथियम तत्व है, अगर हम इसके आयन की बात करें तो इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी, point six eight, point six eight, ठीक है। तो ये वैल्यूज आपको याद कर लेनी है, ठीक है। सोडियम का तत्व है, इसका ये आयन है सोडियम का पॉइंट नाइन फाइव, पोटेशियम का आयन है पॉइंट वन थ्री, रूबिडियम का आयन है point one point four eight, caesium का आयन है तो इसका क्या हो जाए वन पॉइंट सिक्स नाइन। तो ऊपर से नीचे आने पर क्या हो रहा है, आयनिक त्रिज्या आपकी बढ़ती जा रही है, ऊपर से नीचे आने पर आयनिक त्रिज्या आपकी बढ़ रही है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है सम इलेक्ट्रॉन आयन, सम इलेक्ट्रॉन आयन, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रॉन तो समान होंगे उसमें, लेकिन आयन आपका चेंज हो सकता है, इसी को कहते हैं सम इलेक्ट्रॉन आयन। सम इलेक्ट्रॉन आयन यानी कि आइसो इलेक्ट्रिक आयंस। सम इलेक्ट्रॉन आयन वे आयन होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या तो समान होती है परंतु नाभिकीय आवेश में अंतर होता है। यानी कि इलेक्ट्रॉन कैसे होंगे, मान लो ये ए है हमारा, ये बी है, ये सी है, तो इनमें जो इलेक्ट्रॉन होंगे टोटल वो कैसे होंगे, सब में बराबर होंगे। अगर दो हैं तो सभी में दो इलेक्ट्रॉन बराबर होंगे, इसी को कहते हैं सम आयन, ठीक है। अब देखो सम आयनिक इलेक्ट्रॉन, सम आयनिक, सम इलेक्ट्रॉन आयनिक, ठीक है, इलेक्ट्रॉन तो बराबर होंगे। अब बात आती है आयन की, तो कह रहा है परंतु नाभिकीय आवेश में अंतर हो सकता है, नाभिकीय आवेश इनका कम ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन इनके पास आ भी सकते हैं, ये इलेक्ट्रॉन लूज भी कर सकते हैं। तो उदाहरण की अगर हम बात करें तो नाइट्रोजन पे तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिए हैं इसने, ऑक्सीजन ने दो इलेक्ट्रॉन मतलब अतिरिक्त ग्रहण कर लिए, फ्लोरीन के पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन बाहरी कोश वाला निकाल दिया है, मैग्नीशियम ने भी दो इलेक्ट्रॉन अपने बाहरी कोश वाले दान कर दिए हैं, निकाल दिए हैं। आयनों में कुल दस दस इलेक्ट्रॉन है, इनमें अगर आप काउंट करोगे तो आपको केवल दस दस इलेक्ट्रॉन ही यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। सॉरी, ये इनमें इनमें आपको दस दस आयन मिलेंगे, किसमें, nitrogen, oxygen, fluorine, sodium, magnesium में दस दस इलेक्ट्रॉन होते हैं। परंतु कह रहा है इनमें नाभिकीय आवेश क्रमशः कितना होगा, सात, आठ, नौ, ग्यारह और बारह। नाभिकीय आवेश मतलब इनका परमाणु क्रमांक, उतने ही तो प्रोटॉन होते हैं इसके नाभिक में, वही को नाभिकीय आवेश कहते हैं। तो नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात, तो नाभिकीय आवेश सात हो गया। ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक आठ, नाभिकीय आवेश आठ। फ्लोरीन का परमाणु क्रमांक नौ, नाभिकीय आवेश नौ। सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह, नाभिकीय आवेश ग्यारह। मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक बारह और नाभिकीय आवेश बारह। तो इस प्रकार ये आयन सम इलेक्ट्रॉनिक आयन है। कैसे हैं? सम इलेक्ट्रॉनिक आयन है। इन आयनों में नाभिकीय आवेश में वृद्धि होने से इनका आकार कम हो जाता है। अब ये जो आयन है इनमें नाभिकीय आवेश में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है और इनका आकार कैसा हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर दे रखा है आपको आयन दे रखा है, सब आयन दे रखे हैं, oxygen, nitrogen, oxygen, fluorine, sodium, magnesium. ये नियॉन नहीं है, नाइट्रोजन है, ओके। इलेक्ट्रॉन की संख्या।
नाभिकीय आवेश दे रखा है, एंगस्ट्रॉम में त्रिज्या दे रखी है। तो इसमें इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो जाएगी इसमें 10। ऑक्सीजन में भी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो जाएगी 10, फ्लोरीन में इलेक्ट्रॉन की संख्या 10, सोडियम में 10 और ये मैग्नीशियम में भी आपकी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो जाएगी 10 हो जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो ये हो जाएगा सम इलेक्ट्रॉनिक। आवेश की अगर हम बात करें, नाभिकीय आवेश मतलब परमाणु क्रमांक जितना होगा उतना ही नाभिकीय आवेश होगा। नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक 7, ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक 8, फ्लोरीन का परमाणु क्रमांक 9, सोडियम का परमाणु क्रमांक 11 होता है, मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक 12 होता है, ये आपको याद है। अगर हम बात करें आयनिक त्रिज्या की तो सोडियम नाइट्रोजन की आयनिक त्रिज्या कितनी है 1.71, ऑक्सीजन की 1.40, फ्लोरीन की 1.36 और यहाँ पर सोडियम की अगर हम बात करें तो 0.95 होगी और यहाँ पर मैग्नीशियम की बात करें तो पॉइंट कितनी हो जाएगी आपकी 65 हो जाएगी आयनिक त्रिज्या, ठीक है। तो ये तो था हमारा आज के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ने अच्छे से इसको पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा और नोट्स भी बना लिए होंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सेशन को लाइक कर दें और अपने साथियों को शेयर कर दें, ठीक है। और साथ ही साथ बताना चाहूँगा, अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसी वीडियोज़ के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, thanks for watching, thanks watch.